Emperor, today we saw the most extraordinary sight. Truly nothing like this has ever happened in the history of mankind. तो बादशाह जब ये सारा माजरा देखता है, जब ये सारा सीन देखता है, ओके, वो हैरान रह जाता है, ओके, और कहता है कि ये बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी मीन्स अनयूजुअल, ओके, जो कि मतलब आम तौर पर ना होता हो, ओके। तो वो कहता है कि ये तो बिल्कुल एक्स्ट्राऑर्डिनरी साइट है, नज़ारा है, ओके, सच में ऐसा कभी भी नहीं हुआ है क्या आ, आ, इंसानी ज़िंदगी में, इंसानी ज़िंदगी में कभी भी। Why is it Androcles that lion did not kill you rather it licked your face as if it recognized you. तो फिर बादशाह ने इसको कहा कि Androcles मुझे बोलो ये राज क्या है, ऐसा क्यों है कि बादशाह ने सॉरी लायन ने तुम्हें नहीं खाया और तुम्हें तुम्हारे फेस को लिक किया। ओके, फ्यूशनस बुथिस, lick means फेशन। Uh, Androcles, Your Majesty, that happened because that uh, the day I was captured and thrown into the prison, I had helped the lion by plucking a thorn out of its paw. तो जैसा कि बेटा आपको पता ही है, Androcles ने बताया बादशाह को कि बादशाह आपको पता है एक दिन आ, मैं भाग गया था आपके इस महल से, तो आपके जो ये गार्ड्स हैं उन्होंने मुझे पकड़ा और किस में फेंक दिया, प्रिजन में। ओके, लेकिन प्रिजन से पहले मैंने प्रिजन में आने से पहले मैंने हेल्प की थी इस शेर की, उसके पा में, उसके पंजे में एक मैं एक जो बड़ा सा एक थॉर्न है, एक कांटा है, वो चुभ गया था और मैं मैंने वो निकाल दिया था, उसको वॉश किया था, इसलिए उसकी हेल्प करी थी। तो यही वजह है कि उसने मुझे नहीं खाया। Emperor, you helped the lion so the lion helped you. See how one good deed leads to another. This is indeed fascinating tale. Fascinating means interesting. तो बादशाह ने कहा अच्छा ठीक है, तुमने लायन की मदद की तो बदले में लायन ने भी तुम्हारी मदद की। अब देखो कैसे एक अच्छी जो भी कोई डीड होती है, ओके, जो भी कोई अच्छी नीयत होती है, खुलूस या अच्छी नीयत होती है, वो दूसरी अच्छी नीयत को जन्म देती है। तुमने अच्छी नीयत से उसके पंजे से कांटा निकाला, उसने तुम्हें खाया भी नहीं, और आज जब तुम मारे जाने वाले रहे थे, ओके, तो तुम बच गए। I hereby declare you for showing unmatched courage and care for a fellow creature a free man. तो मैं आज तुम्हें डिक्लेयर करता हूँ क्या कि तुम्हारे जो बिल्कुल अनमैच्ड करेज है, वो हिम्मत जिसका कोई मैच नहीं है, और तुमने इस क्रिएचर की, इस हैवान की, इस जानदार की हिफाजत की, उसका केयर किया, तो इसलिए मैं तुम्हें डिक्लेयर करता हूँ एक आज़ाद आदमी। अब तुम्हें मैं आज़ाद करता हूँ ग़ुलामी से। Androcles हेल the emperor, यानी कि उसकी बड़ाई बयान करता है, उसकी ग्रीटिंग करता है, enthusiastic greeting. I am grateful to you, जिस तरह से कहते हैं ना हेल the emperor, हाँ, आलम पना वालम पना वगैरह। I am grateful to you for granting me freedom, but before I go I grant me one wish.
Your Majesty I beg you to free the beast that showed beast means जानवर होता है यहाँ पे lion that showed me mercy and gratitude towards the human being. तो उसने कहा कि आलमपना आपका जो है मैं तो शुक्रगुजार हूँ ही हूँ, ठीक है, मुझे आज़ादी देने के लिए शुक्रिया, मैं आपका शुक्रमंद हूँ, लेकिन इससे पहले कि मैं जाऊँ मैं आपसे एक और विश मांगना चाहूँगा। वो ये है कि जिस तरह से आपने मुझे आज़ाद किया, आज़ाद छोड़ा, इसी तरह से इस जो जानवर है यानी कि लायन है इसको भी आज़ाद छोड़ें मेरे साथ, क्योंकि इसने मेरी भी मदद की। एम्परर सो बी it, होने दो, चलो ओके होने दो, यानी कि इसको भी आज़ाद करो, लायन को भी। The next morning Androcles walks out of the city's wall followed by the lion both free. Okay तो दूसरे दिन Androcles जब बाहर निकलता है, ओके बाहर निकलता है शहर में, ओके तो ये इसके साथ साथ कौन चल रहा होता है, लायन, और ये इकट्ठे एक साथ चल रहे होते हैं आज़ाद, ओके क्योंकि अब बादशाह ने न सिर्फ Androcles को बल्कि लायन को भी आज़ाद किया। तो बेटा इससे सबक हमें यही मिलता है कि सबसे पहली बात जो है हमेशा खुलूस नीयत होनी चाहिए। देखो सबसे पहले जब Androcles ने मदद की उस शेर की तो उसको कहीं ना कहीं ये शक था कि ये मुझे कहीं खाना ले, लेकिन फिर भी उसको तरस आया और उस तरस की वजह से उसने उसके पैर से कांटा निकाला, लायन जो है बच गया। और फिर जब उसको मारने चले थे Androcles को, वो बादशाह वही केज में डाल दिया, उस लायन ने उसको बचा लिया, नहीं खाया। लिहाजा हमें यही सबक मिलता है कि हमें आ, क्या करना चाहिए, आ, हमें हमेशा रहम दिल रह होना चाहिए, ठीक है, और दूसरों की मदद करनी चाहिए।